हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PNS institute में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम dsssb 44/21 जो कि जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट ldc का एग्ज़ाम है उसके बारे में कंप्लीट डिस्कशन करेंगे कि ये जॉब पोस्ट क्या होता है, इसकी salary कितनी होती है, syllabus क्या होता है, अगर इस जॉब में आप सिलेक्शन हो जाता है आपका तो इसमें career growth कैसा है वगैरह वगैरह सारी बातों पर डिस्कशन करेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करें दोस्तों, यह जो एग्ज़ाम है वो dsssb के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है, जो कि जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट JSA या फिर ldc का यह एग्ज़ाम है। इस एग्ज़ाम के लिए ट्वेल्थ लेवल एक जॉब है यह, और इस जॉब को करने के लिए बहुत ही इनिशियल स्टेज है जिस पे आप दिल्ली में एक गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं। इसमें आपका एक अच्छा career growth भी है और साथ में एक अच्छी आपको salary भी दी जाती है। तो चलिए बात कर लेते हैं कि salary इस जॉब में आपको कितनी मिलती है अगर आप इस जॉब में सिलेक्शन हो जाते हैं तो। दोस्तों यहाँ पर देखिए dsssb जूनियर क्लर्क का जो ग्रेड पे है वो 1900 का ग्रेड पे है। बेसिक पे आपको 5200 से 20,000 मिलता है। टोटल जो आपको salary है लगभग लगभग 21 से 22,000 इन हैंड salary आपको दी जाती है। पोस्ट के डिटेल्स की बात करें तो जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट 44/21 पोस्ट कोड है इसका, जिसके लिए टोटल 278 वैकेंसी है और class 10 high school with English typing 35 word per minute और हिंदी टाइपिंग 30 वर्ड पर मिनट वाले जितने भी कैंडिडेट हैं वह इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है। चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं syllabus की। दोस्तों किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करने से पहले आपको उसकी syllabus के बारे में अच्छी जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है। तो यहाँ पर देखिए इस जॉब के लिए आपसे 5 सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। General awareness, general intelligence and reasoning, arithmetic and numerical ability यानी कि मैथ, हिंदी और इंग्लिश से प्रत्येक सब्जेक्ट से 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि टोटल आपका 40 गुने पाँच दो सौ क्वेश्चन होंगे और टोटल 200 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके लिए जो आपको समय दिया जाएगा वह दिया जाएगा 2 घंटे 200 क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि एग्जाम कब होगा। दोस्तों चूंकि यह 2021 की वैकेंसी है और अभी तक इसका एग्जाम का डेट नहीं आया है, तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो परेशान हो रहे हैं exam date को लेकर। तो चलिए आपको बता देते हैं कि इसका जो एग्ज़ाम होगा वो एक्सपेक्टेड आपका मार्च में है, क्योंकि dsssb जो है एक अच्छी संस्था है और इनका एक पैटर्न है कि ये लोग हर एक महीने पहले जो भी एग्ज़ाम होने वाले रहते हैं उनका शेड्यूल पहले ही निकाल देते हैं। लेकिन अभी 44/21 का शेड्यूल नहीं आया है, फरवरी तक के एग्ज़ाम का शेड्यूल आ चुका है। तो अब जो भी एग्ज़ाम्स बचे हुए हैं उनका मार्च में शेड्यूल आ जाएगा। तो आपका ये एग्ज़ाम मार्च में 100% कन्फर्म है कि हो सकता है।
क्योंकि इसके बाद आपका सीईटी का भी एग्ज़ाम शुरू होने वाला है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, अगर आप इस जॉब में सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपको जॉब क्या करना होगा। दोस्तों it includes the data entry work, इसमें आपको डाटा एंट्री वर्क करना होता है, maintenance of data document and carry forward daily work on computer of the concern department, data document ये सब का मेंटेनेंस आपको बेसिकली करना होता है, यानी कि आपको एक बेसिकली क्लर्क की भूमिका में ये जॉब आपको ऑफर किया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि अगर आप इस जॉब में सिलेक्ट हो जाते हैं तो career growth कैसा है आपका। तो यहाँ पर देखिए, आप ldc से यूडीसी में प्रमोशन हो सकता है आपका। अगर आप ग्रेजुएट हो जाते हैं तो आप दूसरे पोस्ट के लिए भी डिपार्टमेंट में, यानी कि डिपार्टमेंटल एग्जाम से अदर पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और सेवरल डिपार्टमेंट एग्जाम होते हैं जिससे आप अदर पोस्ट, हायर पोस्ट पे जाते हैं ग्रुप बी के। तो अच्छी आप यहाँ पे आपको career growth कहा जा सकता है। अगर आप टैलेंटेड हैं, अगर आपके अंदर एबिलिटी है तो आप अपने काबिलियत के अनुसार इसमें जॉब career growth इसमें अच्छा आपको मिल जाता है। इसी जॉब पे नहीं अटके रहेंगे आप। अगर आपके पास काबिलियत है तो आप डिपार्टमेंटल एग्जाम्स देकर अच्छे अच्छे पोस्ट पर कैरी फॉरवर्ड होते सक, हो सकेंगे, हो जाएंगे। दोस्तों ये था कंप्लीट वीडियो आज के इस टॉपिक के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही हम हर एक गवर्नमेंट एग्जाम्स की एक सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसमें हम उस जॉब के बारे में कंप्लीट डिस्कशन देने वाले हैं। तो अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए बेहद ही खास है, आप ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।